आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अगर आपके SUPPLIER ने 3B FILE नहीं करी है तो आपको आईटीसी रिवर्स करना पड़ जाएगा, ऐसा Notice हमारे एक क्लाइंट को आया। अब इसमें क्या कहा गया Notice में, जरा ध्यान से बात को समझिएगा। यहाँ पर क्या हुआ, इसमें इन्होंने बोला it has seen from the GSTR 1 filed by the mister X, कि एक कंपनी थी मिस्टर एक्स प्राइवेट लिमिटेड जिसने कि अपनी GSTR-1 तो फाइल कर दी लेकिन उसने अपनी 3B FILE नहीं करी। तो वो GSTR-1 जब हमारे SUPPLIER ने फाइल कर दी और उसने 3B FILE नहीं करी, उस GSTR-1 के बेसिस पर हमने आईटीसी ले लिया, ठीक है ना। लेकिन अब हमें Notice आ गया कि आपने जो आईटीसी लिया है वो GSTR-1 के बेसिस पर लिया है, और अगर आपके SUPPLIER ने अगर आपके SUPPLIER ने 3B FILE नहीं करी तो आपको आईटीसी रिवर्स करना पड़ जाएगा। और मेरे SUPPLIER ने 3B FILE नहीं करी, GSTR-1 करके सो गया। तो यहां पर अब मेरे को Notice आया कि आप आईटीसी रिवर्स कर दे। तो क्या कहता है Notice, it has seen from GSTR-1 filed by the mister X private limited that you have received inward supply from the said taxpayer, कि आपने इनवर्ड सप्लाई ली है। However it also notice that has not filed return in 3B since August 20। ज्यादा दिन नहीं हुए, उसने अगस्त सितंबर अक्टूबर 3 महीने की, अगस्त सितंबर अक्टूबर की 3B FILE नहीं करी, तो यहाँ पर Notice आ गया। जबकि ये Notice 19/11 को आया है, तो दो ही ड्यू रिटर्न्स उसने फाइल नहीं करी, अगस्त और सितंबर की, ठीक है ना। तो यहाँ पर इन्होंने क्या बोला है कि भाई उसने 3B FILE नहीं करी तो हम सेक्शन 16(2 को यूज करके हम आपको ये कह रहे हैं कि आप अपना आईटीसी रिवर्स कर दो। अब भैया ये बताओ, चलो मैंने तो आईटीसी रिवर्स कर दूंगा, लेकिन अगर मेरे SUPPLIER ने उसके बाद अपनी 3B FILE कर दी, फिर उसका क्या होगा, फिर उसका क्या होगा? अब भैया मेरे SUPPLIER को आप पकड़ नहीं रहे हो, उससे 3B का Notice भेज नहीं रहे हो, सारे Notice मुझे भेज रहे हो, ऐसे थोड़ी होगा। अब अगर मेरा SUPPLIER 2 महीने से 3B FILE नहीं कर रहा है, आप उसे पकड़ो, उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल करो। आप मुझे कह रहे हो कि आईटीसी रिवर्स कर दो, और क्या मैं ये आईटीसी रिवर्स करूंगा, क्या मुझे इंटरेस्ट नहीं देना होगा फिर? और जब ये मेरा SUPPLIER दोबारा डाल देगा, क्या तुम मुझे फिर दोबारा एक चिट्ठी भेजोगे कि आपके SUPPLIER ने अब 3B FILE कर दी है, अब आप दोबारा से आईटीसी क्लेम कर लो जो हमने रिवर्स कराया था? बताओ डिपार्टमेंट वालों मुझे, आप ऐसा Notice मेरे क्लाइंट को भेज दे रहे हो, इससे मेरा क्लाइंट मेंटली डिस्टर्ब होगा या नहीं होगा? अब वो किन किन SUPPLIER को पकड़े? आप SUPPLIER को पकड़ नहीं रहे हो, आप हर बार रिसिपिएंट को पकड़ रहे हो। अरे SUPPLIER ने 3B FILE नहीं करी, उसे Notice भेजो, उस पर पेनल्टी लगाओ, उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल करो, उसे Notice भेजो कि GSTR-1 में लाइबिलिटी इतनी है, 3B में इतनी है। आप कोरस्पॉन्डिंग मुझे क्यों भेज रहे हो?
ठीक है ना। या आप सिर्फ यहाँ पर ये Notice मत भेजो, आप यहाँ पर सिर्फ सिंपल ये बोलो कि भैया ऐसे ऐसी चीजें आप अपने SPLIER को CONTACT करके आप उसकी 3B भरवा लो, ठीक है, या आप उसकी पेमेंट रोक लो। तो यहाँ पर यह बात समझने वाली है कि सारी गलती की सजा RECEIVER ही क्यों भुगते, SPLIER क्यों ना भुगते। अब उसने 2 महीने की 3B FILE नहीं करी, मैंने उसे फोन करा, भैया तुमने 2 महीने की 3B FILE नहीं करी, उसने कहा क्या हो गया, भर दूंगा ना, लेट फीस के साथ भर दूंगा, इंटरेस्ट के साथ भर दूंगा, ठीक है ना। तो यहां पर यह बात समझने वाली है। तो यहां पर अब एक मेन मुद्दा ये आ गया कि जब भी आप अपने क्लाइंट से परचेज कर रहे हैं तो जिससे भी आप परचेज करें तो उससे बोल दे 3B टाइम से भरेगा तभी पेमेंट करेंगे, अगर तूने 3B टाइम से नहीं भरी तो हम भाई पेमेंट नहीं करेंगे, अदरवाइज हमें ऐसे Notice आ जाएंगे आईटीसी रिवर्स करने की। सर इस केस में करना क्या भैया, इन्हें चिट्ठी लिख के भेजो कि भैया हम जो है आईटीसी रिवर्स अभी नहीं कर रहे, और अपने SPLIER से बात करो कि भैया SPLIER तुम कब तक, तुम कब तक अपनी GSTR-3B FILE कर दोगे, ये बात उनसे कर लो, ठीक है ना। इसका रिप्लाई यही बनता है। क्लियर हुई मेरी बात? वीडियो समझ आई? अगर वीडियो समझ आई है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि क्या ये Notice सही है या गलत, या इसका रिप्लाई कैसे देना है। मेरे हिसाब से Notice तो ठीक है, आप एक वार्निंग दे रहे हो, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी हरासमेंट हो जाती है। हरासमेंट क्या हो जाती है, क्लाइंट डर जाता है Notice को देख के। रिप्लाई तो आपको देना पड़ेगा, और अपने इस SPLIER से जो भी नाम है उससे CONTACT करो और उससे बात करो, अदरवाइज आपको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि सेक्शन 16 में ये बात लिखी हुई है क्लियर कि भैया अगर आपने टैक्स पे नहीं करा है गवर्नमेंट को तो हम तुम्हें आईटीसी नहीं देंगे, तो आपके आईटीसी पर यहाँ पर दिक्कत आ सकती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना, वीडियो को लाइक करना, और अगर आपको मैगजीन चाहिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए तो आप हमारी मैगजीन सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैगजीन सब्सक्राइब कराने के लिए या पेन ड्राइव परचेज करने के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जो हमारी नई मैगजीन है या जो हमारी पेन ड्राइव है उसमें जो ये 8 नोटिफिकेशन आई है, न्यू रिटर्न्स का सिस्टम आया है, मैगजीन में भी अपडेट मिलेगा, पेन ड्राइव में भी मिलेगा। अगर आपने अभी तक परचेज नहीं करी है तो इन नंबर पर व्हाट्सअप करके परचेज कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.